मालदीब में ओबरे संकट पर भारत की पहनी नजर मालदीब की सरकार और सुप्रीम कोर्ट के भी जारी टकराओ को देखते हुए भारत सरकार ने संकेत दिये हैं कि भारत इस मामले में मानक संचागन ठ्रक्रिया का पालन कर सकता है जिसमें सैना को तयार रखना शामिल है मालदीब के हालाद देकर परेशान भारत सोपी के तहट पहले यात्रा परामश जारी कर चुका है आपको बता दें दक्षिर भारत के एक प्रमुक एयरवेस पर सैनिकों की गत्वितियां देखी जा रही है सैना के एक अधकारी ने का कि एसोपी के मताविक किसी आकस्मिक स्थिति या संकट से निपटने के लिए सैनिकों को पूरी तरह तयार रखा गया है भारतिय मुसल्मानों पर बोले ओवेसी का कि आजादी के 70 साल बाद भी लोग उन्हें पाकिस्तानी कहके บulaते हैं कास गंज हिंसा में 10 वे दिन दर्ज हुआ केस कास गंज हिंसा के 10 दिन बाद पुलिस ने पहली बार किसी पर सामरदायक हिंसा की 13-13 पने में केस दर्ज किया मंगलवार को दंगे का दूसरा केस दर्ज हुआ है इसमें अफवां को रोपने के लिए वाटसप ग्रुप चलाने वाले दो एड्मिन को नामज़त किया गया है वह इन दौनों पर धार्मिक भाबनाव को भढ़कानी का आरोप है मंगलवार को चंदर हत्याकान में आरोपी सलमान को पुलिस ने कासबंज में ग्रफतार कर लिया राफिल सौदे की गोपनियता पर सियासी बार कॉंग्रेस ने अब सरकार के खिलाप रापर दील को लेकर मोर्चा खोल दिया है कॉंग्रेस अध्यक्ष राउल गांदी ने इस रक्षा सौदे में ना सिर्फ घोटाले का दावा किया है बलकि सीधे तोर पर इस डील में पिढ़ान मंत्री नरंद्र मोधी की भूंका पर सवाल उठाए है आपको बता दें कॉंग्रेस अध्यक्ष ने का कि मोधी जी ने व्यक्ति गत रूप से ये सौदा करवाया मोधी जी व्यक्ति गत रूप से पैरिस गए व्यक्ति गत रूप से सौदे को बदलवाया गया पूरा भरत इसे जानता है लक्ष्मी भाई की रिलीस डेट पर लटकी तलवार कंगना रनावत की फिल्म मनी कंड का पर विवादों का साया मन रहा है पहले ये फिल्म 27 एप्रेल 2018 को रिलीस होने वाली थी लेकिन अब ये फिल्म 27 एप्रेल की बजाय तीन अगस्त को रिलीस की जाएगी उमीजताई जा रही है कि 15 एगस्त के आसपास आजादी पर बन रही इस फिल्म को अच्छे दर्शक भी मिलेगे